बीती रात को दो नाबालिक छात्राइं लापता होने की सूचना पर इसकूल में होने की खबर से गुसाय बस्ती वालों ने देर रात किया जमकर हंगामा, वाट पारशद और मोहनगर पुलिस ने मौके पर पहुँच कर लोगों को शान कराया मोहनगर थाना शेत्र की अंतरगत आने वाले तीतुरडी के भगास सिंग स्कूल में पढ़ने वाली दो नाबालिक छात्राएं इसकूल से अचानक लापता हो गई जिनके तलाशी के बाद परिजनों को सूचना मिली कि दोनों शात्राएं जो की सगी बहने हैं इसकूल में ही हैं जिसकी सूचना पर परिजनों ने सैकड़ों की संख्या में बस्ती वालों के साथ इसकूल ने पहुँच कर हंगामा कर डाला और स्कूल का ताला तोड़ कर बच्चों की तलाश प्रारम कर दी इस दोरान दोनों बच्चियों की स्कूल बैक स्टाफ रूम में ही रखे मिले लेकिन स्कूल परिसर के अंदर दोनों बच्चियां नहीं मिली इस मामले के सूचना लगते ही मुहननगर थाना पुलीस मौके पर पहुची और इस्थानी पारशत अरुन सिंग के साथ मिलकर बस्ती वालों को शान्त कराया मुहननगर पुलीस CCTV फुटेज के माध्यम से लापता नावाली किसकोरी शात्राओं की तलाश कर रही है जिसके बाद आज सुबह याने मंगलवार की सुबह अस्थानी पारशत अरुन सिंग से मिली जानकारी के अनुसार दोनों शात्राओं सकुशल अपने घर पहुच चुकी है उसके बाद ये मामला पूरी तरह से शान्त हो पाया जान चाह बाद चुका है तब भी नहीं है तो कोई भी बोल रहा नहीं उसका सहली उली दोज़ वार को एक जन ग्यारूद में पड़ती है और एक जन दसुई में पड़ती है इस करेसमा तांडी है एक जन का नाम सोहनितांडी है वह को यह पता चला कि कि क्या बोलते है जो पांच घीक लड़का लोकर वहां थे बोलते है वहां पर वोलते हैं चार पांच लड़का थे बोलते हैं और मेडम अभी चानकारी मिल रहा है कि मेडम लोग भी मेडम से चुटी लिये हैं बोलते हैं लड़का लोग बात कर दखे बोलते हैं वह में ऐसे इसारा किया बोलते हैं वह लड़की को, मेरी लड़की को और क्या हो उतना समय धाई वजे से छुत थी होता है का छुति तब गये हैं ग्रेंडेसीन निउस के लिए दुर्ग से नसीम फारुकी की रिपोर्ट